हर हर महादेव दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और रुद्राक्ष की जानकारी जो मैं आप सबको दे रही थी उसका अब पांचवा तत्व यानी कि पंचमुखी का, उसके बारे में जानकारी लेने का समय आ चुका है। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और अगर पुराने हैं तो मुझे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और महादेव आप पे कृपा बनाए, क्योंकि आज है पंचमुखी रुद्राक्ष के बारे में जानकारी। तो ये बहुत ही ज़्यादा पाए जाने वाला, जो आम तौर से बहुत आम तरीके से, मतलब जिसको हम बहुत ज़्यादा प्रमुखता से पा इजीली हम उसको प्राप्त कर सकते हैं, वो है पंचमुखी रुद्राक्ष। लेकिन ये इजीली प्राप्त हो जाता है, लेकिन ये रुद्राक्ष में सबसे सर्वश्रेष्ठ और शिव जी का सबसे प्यारा रुद्राक्ष माना गया है। यहाँ पांचों देव, पंचमुखी रुद्राक्ष में पांचों देव का वास होता है, ब्रह्म स्वरूप माना गया है। पंचमुखी को पंचानन, शिव का भी पंचानन रूप माना गया है। और पंचमुखी रुद्राक्ष की अंततः महिमा गिनाई गई है। इसमें पंचस्वर मंत्र ओम नमः शिवाय का साक्षात स्वरूप बताया गया है। इसी कारण यहाँ शिव जी का सबसे प्रिय रुद्राक्ष है और शिव जी का ही अंश है, तो उन्हें वो तो ऐसे भी प्रिय है, लेकिन इसे सबसे ज़्यादा प्रिय है शिव जी का। और जो पंचमुखी रुद्राक्ष को पहनता है वहाँ भय से, दोष से और किस हर तरह के मानव हत्या से, इन सब चीज़ से वो मुक्त हो जाता है। यहाँ बृहस्पति का कारक है, इस वजह से अगर आपका बृहस्पति कमज़ोर है तो आप पंचमुखी रुद्राक्ष ज़रूर धारण करिए। और रुद्राक्ष को कभी भी बिना उसे अभिषेक किए और बिना उसे जागृत किए हुए कभी भी नहीं पहनना चाहिए। कभी भी पंचमुखी रुद्राक्ष हो, चाहे कोई भी रुद्राक्ष हो, जब उसे आप लाए तो उसे सात दिन तक आपको सरसों के तेल में भिगो के रखना है, उसे अभिमंत्रित करना है। उसे दूध, दही, शहद, तुलसी के पत्ते, गंगा जल, इन सब का जो पंचमुखी पंचामृत बनता है उसे आप बनाकर उससे आपको स्नान कराना है, उसके बाद इसको धारण करना है। बिना अभिमंत्रित किए हुए रुद्राक्ष कभी नहीं धारण करना चाहिए, उसका आपको लाभ कभी नहीं मिलेगा। देखिए, रुद्राक्ष वो है बहुत शक्तिशाली, लेकिन अभिमंत्रित करके उसको पूजा से, उसको जागृत करके, उसको हर तरीके से उसमें शक्ति डाल के उसके बाद आपको उसको धारण करना चाहिए। उसका मैंने आपको बताया कि उसे आप सरसों के तेल में सात दिन तक भिगो के रखिए, उसके बाद में आप शिवलिंग पे उसे अर्पित करिए और पंचमुखी पंचामृत से आप उसका अभिषेक करके उससे स्नान करके फिर गले में धारण करिए। और जो भी महिला मासिक धर्म से होती है तो वो पाँच दिन उसे उतार के रख दे और उसके बाद में उसे गंगा जल से स्नान करके फिर से वहाँ धारण कर सकते हैं। इसको पहनने के बाद मैंने आपको पहले ही बताया था कि कभी भी शव में और किसी भी तरह के शमशान में और कोई भी ऐसी गति वाली जगह पे नहीं जाना चाहिए, तो उसका असर ख़त्म हो जाता है। धोखे से अगर आप जाते हैं तो आने के बाद उसे कच्चा दूध से स्नान करा के फिर आपको धारण करना चाहिए। अगर आपको डायबिटीज़ है, हृदय रोग है, आप मानसिक तौर पे हमेशा परेशान रहते हैं तो पंचमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, इसकी माला करनी चाहिए, हमेशा इसकी पूजा करना चाहिए। तो इससे आपके जीवन में किसी भी प्रकार का कोई भी दोष है, कोई भी पास करते पाप है, वो सारे कुछ ख़त्म हो जाते हैं।
यहाँ अभिषेक अभय भरण से पर स्त्री गमन पर पाप का कारण होने वाला होता है, इसलिए जो भी स्त्री से संबंधित कोई भी आपके जीवन में पाप हो वहाँ इसे नाश करता है। इसे धारण करने से सब प्रकार के पाप मिट जाते हैं, इसलिए इसे अत्यंत प्रभावशाली तथा महिमाएँ माना जाता है। पंचमुखी रुद्राक्ष हमेशा बहुत सरलता से मिल तो जाता है, लेकिन यहाँ सर्वश्रेष्ठ रुद्राक्ष में माना गया है। इसलिए पंचमुखी रुद्राक्ष आप हमेशा धारण करें और उसे कभी भी काले धागे में धारण बिल्कुल ना करें। हो सके तो आप इसको चांदी में मड़वा के करिए, अगर वो पॉसिबल नहीं है तो आप लाल धागा में इसे धारण करें। और अगर धारण करना आपको नहीं, आपको अगर धारण नहीं करना है तो इसे आप डेली अपने पूजा स्थल पर रख के डेली इनकी पूजा करिए। इससे भी आपको वही फ़ायदा होगा जिसको आपको धारण करने से होगा। नित्य इसकी पूजा पाठ करिए। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये बृहस्पति का कारक है, तो बृहस्पति के सारे दोष आपके ख़त्म हो जाएंगे, जो कि आपको सफलता के लिए और आपके पारिवारिक जीवन के लिए, प्रेम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और अनिवार्य है। तो प्रेम संबंध को बनाएं और जीवन में किसी भी तरह का कला हो जाए या फिर आप कोई भी स्त्री पाप से या को किसी तरह का पाप, कहते हैं पंचमुखी सारे पाप को ख़त्म कर देता है। इसलिए पंचमुखी रुद्राक्ष धारण करें और इसका लाभ उठाए और इसे अभिमंत्रित करके ज़रूर पहनिए। पंचमुखी शिव जी का सबसे प्रिय रुद्राक्ष में माना गया है, इसीलिए कहते हैं पंचमुखी सरलता से तो मिलता है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा प्रभावशाली भी होता है। तो ओम नमः शिवाय ये तीनों मंत्र का आशीर्वाद होता है पंचमुखी रुद्राक्ष में। तो मुझे उम्मीद है कि आपको पंचमुखी रुद्राक्ष के बारे में जो आपके डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे। और ये बहुत ही सरलता से मिलता तो है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा प्रभावशाली और सबसे ज़्यादा प्रिय है शिव जी का पंचमुखी रुद्राक्ष। तो आप इसे धारण करिए और अपने जीवन में शिव जी का आशीर्वाद पाइए, शिव जी का स्नेह पाइए, शिव जी का प्यार पाइए। और इसको धारण करने के बाद में मांस मदिरा इनका सेवन आपको बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो आप इसे धारण ना करें, क्योंकि आप उनका नाम करिए, जाप करिए, लेकिन जो उनके नियम हैं उसको अगर पहनने के बाद के अगर आप उसका उल्लंघन करते तो वो फिर अच्छी बात नहीं होती है। इसलिए पंचमुखी तो यहाँ पंचमुखी रुद्राक्ष की महिमा थी जो मैंने आपको बताया और उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और जिसे भी रुद्राक्ष की जानकारी चाहिए या जो भी इसके लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक है, पाना चाहते हैं, वो हमसे संपर्क कर सकते हैं और असली असली रुद्राक्ष प्राप्त कर सकते हैं। हर हर महादेव।